Akshay Kumar film industry के वो सुपरस्टार है जो गवर्नमेंट के हमेशा सपोर्ट में रहे हैं। कभी भी अगर पीएम मोदी ने किसी चीज की पहल की है तो Akshay kumar ने उनकी इस पहल को आवाज दी है, आवाज को आगे बढ़ाया ही है। चाहे लक्षद्वीप आइलैंड्स की बात हुई हो या फिर ram mandir की ही बात क्यों ना हुई हो। ram mandir को लेकर तो Akshay kumar समय-समय पर जागरूक करते रहे लोगों को कि कैसे उन्हें इस ram mandir महोत्सव का हिस्सा बनना है। लेकिन जब pran pratishthan वाला दिन आया, उस दिन Akshay kumar ही इस बड़े इवेंट का हिस्सा नहीं बन पाए। ये तो कहा नहीं जा सकता कि Akshay kumar को इनविटेशन ही नहीं मिला होगा, क्योंकि Akshay kumar बहुत बड़े सुपरस्टार है और डेफिनेटली इनविटेशन तो उन्हें मिला ही होगा। लेकिन आखिर Akshay kumar pran pratishtha महोत्सव पर क्यों नहीं पहुंचे? क्यों Akshay kumar ने उस दिन को मिस किया जिस दिन के लिए पूरा इंडिया इंतजार कर रहा था और इस दिन के लिए, इस इवेंट में शामिल होने के लिए कई लोग इंडिया के बाहर से भी फिर से इंडिया आए हैं इस ऐतिहासिक मोमेंट का हिस्सा बनने के लिए। वहीं Akshay kumar जो देश की बात करते हैं, हिंदुत्व की बात करते हैं, वो इस इवेंट से गायब रहे तो लोगों के लिए काफी शौक रहा। Akshay kumar ने हालांकि एक video शेयर किया tiger shroff के साथ और उन्होंने ram mandir के pran pratishthan दिवस की काफी शुभकामनाएं दी। एक video और आया जिसमें Akshay kumar ram भगवान के गाने पर डांस कर रहे थे, लेकिन Akshay kumar गायब रहे, उसको लेकर सवाल बना रहा। कुछ रिपोर्ट्स का ये मानना है कि Akshay kumar गायब इसलिए थे क्योंकि उनकी आने वाली फिल्म पर इस चीज का असर पड़ता अगर वो इस इवेंट में शामिल हो जाते तो। एक्चुअली Akshay kumar की आने वाली फिल्म का नाम है bade miyan chote miyan और ये जो फिल्म है ये ईद पर रिलीज होने जा रही है। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं अली अब्बास जफर। ऑल टुगेदर कहा जा रहा है कि इस फिल्म को बचाने के लिए ही Akshay kumar ने इस इवेंट से दूरी मेंटेन की। Akshay kumar चाहते हैं कि उनकी फिल्म किसी भी रिलीजियस एंगल के तहत बॉयकॉट ना की जाए, यही कारण है कि वो pran pratishtha इवेंट से दूर रहे। Akshay kumar को इस वक्त एक हिट फिल्म की बहुत जरूरत है क्योंकि पिछले कुछ समय में तकरीबन एक दर्जन फिल्में उनकी सुपर फ्लॉप रही है। ऐसे में अक्षय अब किसी भी तरह की कंट्रोवर्सी नहीं चाहते हैं फिल्म bade miyan chote miyan को लेकर, इसीलिए वो इस इवेंट से दूर ही रहे। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि Akshay kumar अभी अपनी फिल्म की शूटिंग में बिजी है क्योंकि फिल्म ईद पर रिलीज होने वाली है। ऐसे में Akshay kumar फिल्म का बाकी काम जल्दी जल्दी निपटाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने pran pratishtha इवेंट में हिस्सा नहीं लिया। हालांकि रीजन क्या है ये तो कंफर्म नहीं किया जा सकता है, लेकिन Akshay kumar का इस इवेंट से गायब रहना सबको बहुत खला। एक Akshay kumar कितने ही बॉलीवुड के एक्टर्स पर भारी है। वो जिस तरीके से किसी भी गवर्नमेंट मुद्दे पर, किसी भी मुद्दे पर बात करते हैं, वाकई में लोगों को बहुत हिम्मत दे देते हैं और आज जब वो नजर नहीं आए तो उनकी काफी कमी लगी।